बिर्फ का गोला तो आपने कई बार खाया होगा आज हम बनाने वाल हैं कच्छे आम की चुसकी जो होगी बर्फ के गोले से भी बहुती मज़ेदार, चटकारेदार, खटी, मीठी, तीकी सी और इसको बनाना भी बहुत ही आसान है और खाने में होगी बहुत ही मज़ेदार अगर आप एक बार बनाएंगे न तो इसको बार बार जरूर से बना करके खाएंगे उसके लिए वीडियो को पूरा देखना होगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं ले लिए हैं ये कच्छे आम ये आदा किलो से थोड़े से और जादा है बस अभी हमें क्या करना है इनको अच्छे से वाश कर लेना है एक दूबार पानी से जिससे कि जो गंगी उपर लगी होगी जो डस्ट होगी वो बढ़िया से निकल जाएगी बस इस तर उपर के जो पार्ट है उसको अच्छे से निकाल दिया है उसके बाद आप चाहें तो इसको स्टीम दीजिए पर मैं आपको इसको बहुत आसान तरीके से बनाना बता रही हूं तो उसके लिए हम क्या करेंगे कूकर में एक ग्लास पानी डाल देंगे और उसमें हम हमारी सार लेने तक पकाऊंगी एक सीटी लेने के बाद यह देखिए मैंने ढकन खोल कर देखा तो हमारे जो कर्ची केरिया है वह अच्छे से पक गई है एकदम से सॉफ्ट हो गई है और जो पड़ भी गई है कुछ तो इसका चिलका भी उतर गया है तो बस अभी मैं इसको थंडा कर लोंगे उसके बाद हम इसका पल्प निकालेंगे आप इसको थंडा कर लीजे क्योंकि यह बहुत गरम होती है तो इससे हाथ जलने का भी डर रहता है तो बस दो से पांच मिट हम इसको थंडा होने के लिए रग देंगे फ्रेंट साप इसको बना करके जरूर देखिएगा यह बहुत ही मज़ेदार होती है, खाने में चटकारेदार, और अगर आपको बर्फ से बहुत पसंद आने वाली है तो इस तरीके से मैं इसका इस्पून की हेल्प से या नाइफ की हेल्प से सारा पल्प निकाल लूँगी अब हम इसको बनाने वाले हैं बहुत ही चटकारेदार, मसालेदार तो उसके लिए मैंने इसमें कुछ पुदीने की फ्रेश पत्तिया डाल ली है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक, इसमें सादा और काला वाला, काला और गूरा दोनों ही तरह के नमक डाल देंगे और उसके बाद और तीखा चटपटा बनाने के लिए काली मिर्च का पाउडर साथ ही मेंच में दो बड़े चमच बर कर डाल रही हूं शकळ, अगर आपकी Alejan carrying कnity है तो आप झ्क Cum Sh Canada डाले ये पर मेरी करी कहर काची है, साथ मैं ये अच्रीक के लित साथ। तो हम क्या करेंगे इसमें पानी डाल कर इसकी कंसिस्टेंसी को सही कर लेंगे तो इसके लिए मैं इसमें आधा ग्लास पहले पानी डाल दूँगी और इसको बड़िया से मिक्स कर लूँगी फ्रेंट्स वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिगा शेयर कीजिगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिगा और बैल आइकन को दबाना मत भूलिएगा तो हम इसको बड़िया से मिक्स कर लेंगे आप इसको एक बार बना करके जरूर देखिएगा यह बहुत ही मज़ेदार बनेगी बस अभी थोड़ी सी और थिक है तो मैं इसमें थोड़ा से पानी और डालूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी जो कि पानी हमारा अच्छे से पल्प के साथ मिक्स हो जाए बस यह परफेक्ट कंसिस्टेंसी है अभी हम क्या करे इस में थोड़ा से और मसाले डालने वाले हैं इसको और चट्पटा चटकारे-दार बनाने के लिए इसमें थोड़ा से नमक कम था तो आप पहले इसको टेस्ट कर लीजिए और उसके बाद मैं इस में दाल रही हूं ठोड़ा सघीर का पावडर सांथिए मैं शोड़ा पु लेंगे उसके बाद हमें इसको सेट करने के लिए रखना है उसके लिए मैंने यह डिस्पोजबल कप होते हैं जो चाय कॉफी वाले वही ले लिए अगर आप चाहें तो मोल्ड में भी सेट कर सकते हैं पर मैं इसको बहुत सिंपल तरीके से बता रही हूं अगर आपके पास मो कर सकते हैं तीखा मीटा जैसा भी आपको पसंद है बनकर के तयार है हमारी खटी मीठी चटकारेदार चुस्की अगर आप चाहते हैं कि इसमें वर्फ ना जमें तो आप इसको ऊपर से पेपर से कवर करके सेट करिएगा पर मुझे चुस्की चाहिए ता बर्फ का गुला इ बनाएगा और मज़े लीजीगा यह बहुत ही मज़ेदार लगेगी और मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपकी चुस्की कैसी बनी मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई बाई